ओम सिरी गनेशा नमदोस्तू एश्ट्रो समाधान यूट्यूब चैनल में आपका हारदिक स्वागत है दोस्तू आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 29 जुलाई सनीवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन मकर राशी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और वियापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकरी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और भैतर बना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट हैं अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी नेने वीडियो कोंश सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मकर राशी वालों के लिए सनिवार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पोजिटिव रहने वाला हैं दोस्तो आज किसी कार्रे को लेकर अच्छी सफलता प्राप्त होने की संभवना पाई जाती है यदि आप किसी तरह की कार्रे योजनाओं को विस्तार करने की कुशिस करते हैं या किसी नए कार्रे का सुबारम करना चाते हैं तो उसमें आपको अच्छी सफलता प्राप्त हो सकती है दोस्तो साती सात भूमी भवन वाहन आदी के खरीदने के भी आज अच्छे योग बन रहे हैं वेग्यानिक दश्टिकॉन और उन्नत सोच आपको आगे बढ़ाने में साहिता प्रदान करेगी बड़े वजर्गों का इशने और आशिरवाद आप पर बना रहेगा दोस्तो साती सात जिस समाचार को प्राप्त करनी के लिए आप काफी समय से प्रियास कर रहे थें आज उसमें आपको सपलत आवस्ट है मिलेगी सिर्फ अपने कारे को योजना बद तरीके से करने की आपको आवस्ट रखता है नौकरी के लिए दी गई प्रतियोगी पुस्तकों को पढ़ने में भी समय निश्चित होगा साथ किसी आध्यात्मिक और प्रतिष्ट व्यक्ति का भी आज आपको आसिरवाद वे मार्ग दर्सन प्राप्त होगा आज सामाजिक वे राजनेतिक गति विदियों से थोड़ी दूरी बना कर रखें इसमें समय वर्थ हो होने के अलावा और कुछ प्राप्त आपको नहीं होने वाला दिल की अपेक्षा दिमाग से आप निर्ण लें दोस्तों साथी साथ आपका स्वभी मान किसी भी परिस्तिती में हिम्मत वे साहस नहीं छोड़ने देता यहीं आपकी सबसे बड़ी संपत्ति है संतान की पर पूर्ण कार्य होगा एक्षित शिक्षा संस्तान में दाखिला मिलेगा अनुबवी तथा जिम्मेदार लोगों का मार्ग दर्सन आपको और अधिक मजबूत बनाएगा जिससे आपको उचित परिणाम हांसिल होंगी और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बा प्रतिकार करने से एकारण ही लोग आपके विपक्ष में आएगे आपको हर काम बड़ी संजितगी और गंबिरता से करना चाहिए थोड़ी सी भी लापरवाई के परिणाम घातक हो सकते हैं किसी रिस्तिदार के स्वास्थ को लेकर भी आज टेंसन रहेगी विध्यारती हास परियास वे मनुरंजर आदी के विर्थ के काम में पढ़कर अपनी पढ़ाई के साथ समझोता ना करें पैसे के मामलों में भी किसी पर आज आपको भरोसा नहीं करना फायदे बंद रहेगा राज किये मामलों के कारों में बहुती आपको साफधानी बरतनी कियाव सकता है साथी साथ कोई नया निवेस करने से पहले आप अच्छी तरे से जाँच पड़तार कर ले इस समय आर्चिक इस्तिती कुछ मंद रह सकती है घर के बड़े बुजुर्गों वे वरिष्ट सदस्यों के स्वास्त का भी आपको विशेश रूप से ध्यान रखनी के आवश रकत है खर्चों पर भी आप नियंतन रखें इससे आपकी आर्थिक ववस्ता में काफी हद तक सुधार आएगा साथी साथ घर के लोगों के बीच किसी हलकी फुलकी नोक जूंक वे मतबेद की इस्तिती उत्पन हो सकती हैं किसी रिष्टिदार्च संबंदित कोई आप्रिय दोस्तों जो लोग अभी तक सिंगल हैं उनके जीवन में कोई प्यारा साथी दस तक दे सकता है अपने प्रेम जीवन को गहराई देने का और एक दूसरे को समझने का आज दिन है जीवन साथी वे परिवार जनों का सहयोग आपके आत्म वल वे आत्म विश्वास को बना कर और आप तनाव मुक्त होकर अपने काम पर ध्यान दे पाएंगे दामपत्य संबंदों में मधूरता बनी रहेगी परिवार आपकी प्राथिमिक्ता पर रहेगा जीवन साथी आपके परिस्तितियों में पूरी तरह से सहयोग देगा साथी माता पिता वे घर के बड़े बज संतान की सहबत वे अध्यन से संबंदित जानकरी अवस्य लेते रहें किसी पुराने मित्र के मिलने से हर दिक खुसियां आपको आज प्राप्त होंगी दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका वे वेसाय केरियर कैसा रहने वाला है दोस्तों आज आसमिक धनलाब के प्रबल योग बन रहे हैं प्रतिस प्रदाओं पर आज आप विजय प्राप्त करेंगे नए कार्रे सुरू करने के लिए समय आपके लिए बहुती अच्छा रहेगा साथी साथ कारे छित्र में भी काम की अधित्ता रहेगी और दिन भाग दोड में व्यतीत होगा दोस्तों साथी सा आप पिछले कुछ समय से अपने व्यपार में जी तोड मेहनत व्य परिश्रम कर रहेते काफी हद तक आपको इसके सकारात्मक प्रिणाम हासिर होंगे तथा कारोबार के विस्तार संबंदित नई योजनाय भी बनेंगी जो आपके लिए अवस्ते ही लाबदाइक साबित हो अगर आप शेयर्स भूमी आदी में निवेस करने का प्रोग्राम बना रहे हैं तो आप इसमें निवेस कर सकते हैं यह समय आपके काफी अनुकूल है जो की आगे चलकर आपके लिए बहुती लाबदाइक साबित होगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला हैं दोस्तो आज आप अपने सेहत की छमताओं को बनाए रखते हुए अपने समी कामों को पूरी सारा रिक छमता के साथ करने में सफल हो सकेंगे जै दोस्तो आज आपका स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा आज आप अपने आपको तनाव मुक्त और काफी उड़ जावान महसूस करेंगे साथी साथ दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना यूग करें वयाम करें स्वास्त रहें दोस्तों आप बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशेश वपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदी से निर्वत्र होने के बाद एक रोटी लें और इसके बाद आप इस एक रोटी को एक साफ बरतन में रखकर अपने सामने रख लें और इस रोटी के सामने आप बैठकर अपनी इक्षा पूरी होने की मनो कामना करें या दोस्तो इसके बाद आप इस एक रोटी को भगवान शनिदेव का इसमनर करते हुए काले कुत्ते को या फिर काली गाय को खिला दें या दोस्तो ऐसा करने से भगवान शनिदेव आपसे बहुत जल्द प्रसन होकर आपकी सभी मनुकामनाओं को पूर्ण करेंगे जो भी आपके जीवन में परिशाने चल ले ही हैं समस्त परिशानियों कंत करेंगे और आपको ऐसा करने से जल्द ही सुब फलो की प्राप्ती हों और आपके सभी कार्रे बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान शनिदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्चे दिल से कमेंट्स बोक्स में जैशनिदेव अवश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद